है फ्रेंड्स, दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप YouTube से किसी भी एडल्ट कंटेंट को पूरी तरह कैसे हटा सकते हैं, या मैं कुछ सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूं कि जिससे एडल्ट कंटेंट हाइड हो जाएगी। क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि आप किसी बच्चे के साथ हो या किसी सीनियर के साथ हो और उस समय आप किसी वीडियो को वॉच कर रहे होते हैं तो इधर आपको सजेशन में बहुत सारे एडल्ट कंटेंट वीडियो आने लगती है। तो आपको बता देता हूँ कि ऐसा क्यों होता है। तो मैं हूँ वरुण कुमार और आप देख रहे हैं यूट्यूब के A2z hidni trick चैनल को।
अगर आपने ऑलरेडी हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें तो बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो यहाँ पे क्लिक करके SUBSCRIBE कर लें, क्योंकि मैं मोबाइल, कंप्यूटर, इंटरनेट और ऑनलाइन अर्निंग्स के वीडियो वीडियो लेके आते रहता हूँ और इसी तरह के बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पे अवेलेबल है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि एडल्ट कंटेंट्स वीडियो क्यों सजेशन या रिकमेंडेशन में आती है। किसी वीडियो को सर्च करने में एडल्ट वर्ड्स को यूज किए होंगे या आपने किसी एडल्ट कंटेंट वीडियो को वॉच की होगी, जिसके वजह से YouTube डिटेक्ट कर लेता है और उसी तरह के वीडियो आपके सजेशंस में आने लगती है या रिकमेंड करने लगती है कि आप इस तरह के वीडियो आप देख सकते हैं। सबसे पहले तो आप साइन इन नहीं है तो यहाँ पे साइन इन लिखा रहेगा, आप इस पर क्लिक करके गूगल अकाउंट से साइन इन हो जाए। उसके बाद आप यहाँ पे क्लिक करें, उसके बाद आप हिस्ट्री में क्लिक करें। यहाँ पे आपको दो तरह की हिस्ट्री मिल जाती है, एक जो जो एक वॉच हिस्ट्री और एक सर्च हिस्ट्री। तो दोस्तों वॉच हिस्ट्री में आप दोस्तों वॉच हिस्ट्री में अगर आप जो भी वीडियो को वॉच करते हैं वो सभी यहाँ पे आने लगती है। यहाँ से आप एडल्ट कंटेंट्स वाली वीडियो को हटा सकते हैं। जैसे चलिए मैं इसको क्रॉस पर क्लिक करके हटा दिया। उसके बाद आती है सर्च हिस्ट्री। अगर आपने किसी एडल्ट वर्ड्स को सर्च करने में यूज किया है तो आप यहाँ से क्रॉस पे क्लिक करके हटा सकते हैं, या आप सिंपली क्लियर और सर्च हिस्ट्री भी कर सकते हैं। दोस्तों ये तो थी हिस्ट्री को डिलीट करने के लिए। अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे फ्यूचर में किसी भी एडल्ट कंटेंट्स को आने से रोका जाए। तो आप YouTube के किसी भी पेज में हो, आप सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाती है restricted mode. यहाँ safe mode हुआ करती थी, आप restricted mode को ऑन करके सेव कर दें। अब restricted mode ऑन हो चुकी है। अब यहाँ पे एडल्ट कंटेंट्स आनी बंद हो जाएगी, या वैसी वीडियो जिसको फ्लैग किया हुआ है उस तरह की वीडियो यहाँ पे अब नहीं शो करेगी। दोस्तों ये तो थी कंप्यूटर पर, अब चलती है मोबाइल पे चलते हैं।
दोस्तों अब मैं मोबाइल के YouTube apps में हूँ। आप सिंपली यहाँ थ्री डॉट्स में क्लिक करें, उसके बाद सेटिंग में क्लिक करें, उसके बाद आप जनरल में क्लिक करें और यहाँ पे आपको restricted mode मिल जाती है। आप यहाँ पे क्लिक करके इस ऑप्शन को ऑन कर दें। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसी तरह के नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।